तो हमारा इंटेंशन होता है कि हम डायरेक्ट इंक्वायरीज रिसीव करें।
बड़ा हो, जिसे और बैकिंग सपोर्ट मिले, हमको बूस्टअप सपोर्ट मिले।
आए हैं, बट उनके पास अभी इतने फंड्स नहीं है। इसमें इसके लिए गवर्नमेंट उनका हेल्प करती है। गवर्नमेंट की एक स्कीम है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है tredpay में, जहाँ पे हम बात करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड की, इंपोर्ट एक्सपोर्ट की। और आज मैं आप लोगों को ऐसी जगह पे ला चुका हूँ जहाँ पे आप लोगों को पता लगेगा कि आप लोग जब सबसे ज़्यादा जो मेरे से सवाल पूछते हैं कमेंट्स में, वो ये होता है जब भी आप एक्सपोर्ट की बात करते हैं और एक्सपोजर की बात करते हैं कि बायर किस तरीके से ढूंढे एक्सपोर्टर, मतलब आपको बायर किस तरीके से मिलेगा ओवरसीज़ में। तो जो सबसे बढ़िया तरीका है एक्सपोजर का और बायर ढूंढने का और बिजनेस टू बिजनेस कनेक्ट करने का, लोगों से कनेक्ट करने का, वो मुझे लगता है कि एग्जीबिशंस होता है। आज हम एग्जीबिशन के यहाँ पे ऑर्गेनाइजर से भी बात करेंगे और आप लोगों को वो गवर्नमेंट स्कीम भी बताऊंगा जिसमें कि अब जब आप ऐसे एग्जीबिशंस में आते हैं तो गवर्नमेंट आपको अराउंड 80% कंट्रीब्यूशन गवर्नमेंट का होता है, आपको रिबेट मिल जाता है, सब्सिडी मिल जाती है जब भी आप इस तरह के एग्जीबिशन में पार्ट लेते हैं विद इंडिया और ओवरसीज़ में भी एग्जीबिशन के लिए गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है, जिसके लिए अलग अलग स्कीम्स होती हैं स्पेशली फॉर MSMEs और एक्सपोर्टर्स के लिए। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, ऑर्गेनाइजर से भी मिलाऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। और अंदर जाके भी मैं दिखाता हूँ आप लोगों को किस तरीके से MSMEs यहाँ पे वो एग्जीबिशन का सारा सिनेरियो काम करता है। तो दोस्तों, ये पीछे मेरे जितने आप Stalls देख रहे हैं, ये मोस्ट ऑफ the stalls जो हैं यहाँ पे MSMEs हैं। MSMEs की कैटेगरी में आते हैं। आपको पता है कि रिसेंटली लास्ट बजट में गवर्नमेंट ने MSMEs की जो पूरी ओवरऑल स्ट्रक्चर है उसको चेंज किया था और जो मेरे पीछे आप Stalls देख रहे हैं ज़्यादातर MSMEs में आते हैं। तो जब भी आप इस तरह के एग्जीबिशन में आते हैं तो गवर्नमेंट की तरफ से आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। तो इस तरह के एग्जीबिशन में आना, लोगों के साथ कनेक्ट करना, बिजनेस टू बिजनेस लोगों के साथ कनेक्ट करना, अपने प्रोडक्ट को शो करना, एग्जिबिट करना, मुझे लगता है कि बायर ढूंढने का और ओवरसीज़ बायर और डोमेस्टिक बायर्स के साथ कनेक्ट करने का सबसे अच्छा तरीका है। तो यहाँ पे मैं पूरा आप लोगों को एग्जीबिशन दिखाने की कोशिश करूँगा और कोशिश करेंगे कि एक दो एग्जीबिटर्स जो हैं उनसे भी बात करें और देखें कि उनका क्या एक्सपीरियंस रहा है और किस तरीके से चीज़ें काम करते हैं यहाँ पे। लोगों को एक एग्जीबिटर्स के पास ला चुका हूँ, ये आपको बताएंगे कि किस तरीके से यहाँ एग्जीबिशन जो है काम करता है, किस तरीके से एक्सपोजर इनको मिलता है। ये थोड़ा सा एक्सपीरियंस अपना शेयर करेंगे। सर आप बताइए, जब आप यहाँ पे एग्जीबिशन करते हैं तो किस तरीके का एक्सपोजर आपको मिलता है एग्जीबिशन से, कितना फ़ायदा लगता है, कितनी काम की चीज़ है, ये थोड़ा सा अगर आप हमारे ऑडियंस को बताएं, क्योंकि हमारी जो ऑडियंस है वो मोस्टली MSMEs है, टायर 2 टायर 3 सिटीज़ में बिलोंग करती है और चाहती हैं कि उनका जो मैन्युफैक्चरिंग है या मर्चेंट एक्सपोर्ट है वो अपना डोमेस्टिक मार्केट में भी अच्छे से लोगों के साथ कनेक्ट कर पाए और इंटरनेशनल मार्केट को भी किसी तरह वो कनेक्ट कर पाए।
जी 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 जी।
तो आप थोड़ा सा बताइए कि किस तरीके से ये चीज़ें काम करती हैं।
अगर हमारी कंपनी की बात करें, हम लोग साइलोक्स एंड एग्रेंडाइज इनोवेटिव से हैं।
हमारा प्रोडक्ट ऐसा है कि हर इंडस्ट्री में जा सकता है, वो प्लास्टिक इंडस्ट्री हो, ऑटोमोटिव हो या फिर हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स हों। अभी यहाँ पे हमने ईवी एक्सपो में पार्टिसिपेट किया है, तो हमारा इंटेंशन होता है कि हम डायरेक्ट इंक्वायरीज रिसीव करें थ्रू the users कि जो ये पार्ट्स बनाते हैं। तो यहाँ पे डायरेक्ट एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन होने के चांसेस रहते हैं कि डायरेक्ट जो यूज़र हैं वो आते हैं, जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरर हैं वो आते हैं। आपको ऑनलाइन बिजनेस भी मिल सकता है, ऐसा नहीं है कि वो नहीं मिलेगा वहाँ पे, बट वहाँ पे डायरेक्ट इंटरेक्शन के चांसेस कम हो जाते हैं, कंपटीशन भी ज़्यादा लगता है। यहाँ पे आप फेस टू फेस कस्टमर के सामने कांटेक्ट में आ सकते हैं।
तो आपको लगता है कि ये वर्थ it है? हाँ, अगर आप यहाँ पे एग्जीबिशन करता है कोई बंदा तो जो भी पैसा खर्चा होता है वो वर्थ it है, उसको अच्छा रिव्यू भी मिलता है, अच्छा कनेक्शन भी मिलता है और अच्छे फीडबैक्स भी मिलते हैं, राइट?
जी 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 जी, it is worth.
तो sir Worth it. Sir यहाँ पे आप कितने सालों से है इस इंडस्ट्री में, थोड़ा सा बता दीजिए।
हमारा जो साइलोक्सेन कंपनी है, it is since 2011 और यानी ऑलमोस्ट अभी 10 इयर्स ख़त्म होना है।
2011।
हमारा जो एक्सपोज़र है ये लाइन में, that is since 1993, कि जहाँ पे हमारे जो कंपनी के टेक्निकल हेड हैं, जो कंपनी ऑनर हैं, वो ये लाइन में 93 से हैं।
okay, हिमांशु सर थे, इन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया कि हाँ, अगर आप लोग आते हैं being an MSME, being an startup, तो एक एग्जीबिशन जो है वो बहुत अच्छा तरीका है लोगों के साथ कनेक्ट करने का और एक्सपोजर जनरेट करने का और अच्छे फीडबैक लेने का आपके प्रोडक्ट के लिए, आपकी कंपनी के लिए। दोस्तों एक और मैं आप लोगों को एक और MSME से मिलाता हूँ। ये सर आपका नाम बता दीजिए सबसे पहले तो।
सुशील कुमार।
सुशील कुमार।
SK Gupta.
आपकी कंपनी का नाम?
EV।
EEV India है।
EV India.
Yes.
तो सर बेसिकली मेरा जो क्वेश्चन है, मैं आपसे ज़्यादा चीज़ें नहीं पूछूंगा। बीइंग एन MSME, आप लोग जब इस तरह के एग्जीबिशन में आते हैं तो आपकी कितनी लीड जनरेट होती है और कितना एक्सपोजर मिलता है, आपको क्या लगता है कि कितना वर्थ it है ये? लोगों को आना चाहिए इस तरह के एग्जीबिशन में फॉर एक्सपोजर की बात करें और लोगों के साथ कनेक्शन की बात करें, तो आप लोगों का क्या रिव्यू है इस चीज़ में?
नहीं, बहुत अच्छा सपोर्ट मिलती है हमारे को, बहुत अच्छा सपोर्ट मिलती है इनसे। और मैं चाहता हूँ कि ये और अच्छा वृहत रूप से ये बड़ा हो, जिससे और बैकिंग सपोर्ट मिले हमको, बूस्टअप सपोर्ट मिले, कंपनी को भी फ़ायदा होती है।
डेफिनेटली एक्सपो जब लगता है तो उसमें क्या है कि पर्टिकुलर, जैसे कि आज ये EV India expo अगर स्टार्ट हुआ है तो इसमें जितने भी एक विजिट अगर कर रहे हैं विजिटर्स, वो जाहिर सी बात है वो इस फील्ड से रिलेट करते हैं। तो उस चीज़ से हमें भी यही हेल्प मिलती है कि यहाँ पे कोई बिजनेस पाने के लिए आता है, कोई बिजनेस में बनने के लिए आता है, कोई प्रोडक्ट परचेज के लिए आता है, कोई अपने प्रोडक्ट सेलिंग के लिए आता है।
मैं अपना
तो इससे एक्सपोजर हमें मिलता ही है कि उसी से रिलेट उसी फील्ड के लोग हमें कनेक्ट होते हैं और उससे एक लीड भी जनरेट होती है, कुछ फ़ायदा हमें भी मिलता है और सामने भी मिलता है। तो डेफिनेटली ऐसे एक्सपो होने चाहिए आगे।
और MSMEs को ज़्यादा से ज़्यादा MSMEs को इस तरह के एक्सपोजर में, सॉरी, इस तरह के एग्जीबिशंस में पार्ट लेना चाहिए आपके हिसाब से ना, क्योंकि आपको पता होगा कि इस टाइम पे जो MSMEs हैं वो इंडिया में जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है उनमें उनका अराउंड 60% कॉन्ट्रीब्यूशन है और एक्सपोर्ट में अराउंड 50% कॉन्ट्रीब्यूशन में, GDP में अराउंड 15 to 20% contribution सिर्फ MSMEs का है।
डेफिनेटली लेना चाहिए। Yes exactly,
तो गवर्नमेंट को पता है कि जब तक MSMEs का चक्का घूमता रहेगा तो हमारी जो इकोनॉमी है वो चलती रहेगी।
डेफिनेटली डेफिनेटली बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आपने देखा दोस्तों कि MSMEs को जब आप इस तरह के एग्जीबिशंस में आते हैं तो लीड जनरेशन से लेके एक्सपोजर से लेके सारी चीज़ें बहुत अच्छी मिलती हैं। मैं आप लोगों को सीधा ऑर्गेनाइज़र के पास लेके चलता हूँ और ऑर्गेनाइज़र के मुंह से आप लोगों को सुनवाता हूँ कि किस तरीके से जो गवर्नमेंट है वो सपोर्ट करती है जब भी आप इस तरह के एग्जीबिशंस में पार्ट लेते हैं, कौन सी स्कीम्स गवर्नमेंट चलाती है, उस पर भी थोड़ा सा लाइट डालने की कोशिश करेंगे। तो सीधा मैं आपको यहाँ के जो ऑर्गेनाइज़र है उनसे मिलवाता हूँ। अच्छा सर, हम tredpay से हैं एक्चुअली। हम जो MSMEs हैं, आपको पता होगा कि इंडिया के जो एक टोटल एक्सपोर्ट में 50% कंट्रीब्यूशन MSMEs का होता है। तो हम एक क्रॉस बॉर्डर ट्रेड एप्लीकेशन है जो कि सारी चीज़ों को ऑटोमेटिक करने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़ा डिजिटाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। और सबसे बड़ा सवाल आता है MSMEs के मन में जब भी वो एक्सपोर्ट की बात करते हैं या थोड़ा एक्सपोजर की बात करते हैं कि किस तरीके से हम बायर्स को ढूंढें, किस तरीके से एक्सपोर्ट करें, किस तरीके से लोगों के साथ कनेक्ट करें। तो मेरे को लगता है कि एग्जीबिशन जो है बहुत एक अच्छा फॉर्म है इस चीज़ को करने का। सो आप मेरे को बताइए कि ओवरऑल ये एग्जीबिशन का जो सिनेरियो है ये किस तरीके से काम करता है, क्या है यहाँ पे चार्जेस लगते हैं अगर कोई छोटी कंपनी एक MSME यहाँ पे आना चाहे, जो कहीं मतलब टायर 2 टायर 3 सिटीज़ में जो MSMEs होते हैं उनको अगर थोड़ा सा आप गाइड कर सके किस तरीके से चीज़ें काम करती हैं।
मैं अपनी EV India expo जो है इसके बारे में बताना चाहूँगा। बेसिकली आपको ये एक इलेक्ट्रिक मोटर व्हीकल शो है जो फोकस है electric scooter, electric bike, electric car and automotive component जो EV में यूज होते हैं। इसके अलावा चार्जिंग के जो इक्विपमेंट्स हैं, चार्जिंग के जो इंफ्रास्ट्रक्चर हैं, बैटरीज हैं, बैटरीज की जो सेल्स यूज होती हैं, उस चीज़ के ऊपर ये फोकस है। और ये जो मैंने अभी आपको सारी चीज़ें अलाइड इंडस्ट्रीज़ के बताई, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अलावा, वो सब MSME में ही आते हैं। ठीक है, MSME वो कंपोनेंट के अलावा, चार्जिंग इसके अलावा भी जो अभी नए नए स्टार्टअप्स आ रहे हैं EV के अंदर, नई नई टेक्नोलॉजी लेके आ रहे हैं, वो सारे MSME ही हैं। वो अपने नए नए इनोवेशन लेके आए हैं, बट उनके पास अभी इतने फंड्स नहीं हैं वो ऐसे इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे अपने प्रोडक्ट्स को, अपनी सर्विसेज को एग्जीबिट कर सकें। तो क्या है इसमें, इसके लिए गवर्नमेंट उनका हेल्प करती है। गवर्नमेंट की एक स्कीम है जो डोमेस्टिक मार्केटिंग प्रमोशन स्कीम है, मिनिस्ट्री ऑफ MSME ही की, जिसकी आप बात कर रहे हैं। तो उसमें बस उनको कुछ नहीं करना है, एक उद्यम आधार रजिस्ट्रेशन कराना होता है, उनका एक रजिस्ट्रेशन नंबर चाहिए होता है।
उसके बाद में वो हमारे यहाँ अप्लाई कर सकते हैं और उनका फ्री ऑफ कॉस्ट अराउंड 80% उनको रिबेट मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरह से गवर्नमेंट उनको असिस्ट कर रही है। इसके अलावा हम भी कुछ जो MSMEs हमारे यहाँ आते हैं और हमें बोलते हैं, हम आपने देखा होगा हमारे यहाँ एक स्टार्टअप पवेलियन है, जो स्टार्टअप पवेलियन से हमने उसमें रेट कम करके हम लोग देते हैं, मतलब एज ए ऑर्गेनाइज़र हम उन्हें कम रेट पे अपने यहाँ स्पेस उपलब्ध कराते हैं जिससे उनको एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म मिल सके और वो अपने बिजनेस को बढ़ा सके।
तो ये आप लोगों ने देख लिया कि आप लोगों को जो सबसे ज़्यादा सवाल आता है कि किस तरीके से मतलब एक्सपोजर मिले, किस तरीके से बायर मिले, तो मेरे को लगता है कि एग्जीबिशन करना एक सबसे रोबस्ट और सबसे कॉन्क्रीट तरीका है एक्सपोजर का और बायर ढूंढने का। तो दोस्तों ये था EV India expo का, जहाँ पे मैंने आप लोगों को MSME से मिलाने की कोशिश करी और आप लोगों का इस सवाल का जवाब देने का कोशिश किया कि बायर किस तरीके से मिलता है। इस तरह के एग्जीबिशंस इंडिया में और ओवरसीज़ दोनों जगह पे होते हैं। तो वीडियो को अब तक देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस चैनल पे मैं इस तरह के video related to import export, MSMEs को किस तरीके से एक्सपोजर मिले, बायर मिले इन टर्म्स ऑफ एक्सपोर्ट और डोमेस्टिक, इन चीज़ों को हम इस चैनल पे डिस्कस करते हैं। ये था आज का वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में रिलेटेड टू इम्पोर्ट एक्सपोर्ट और किसी और एक्सपो में अगर एक्सपो होता है तो।